Hello friends, welcome back my YouTube channel. Pregnancy में नींद का कनेक्शन baby boy या बेबी गर्ल से कई ओल्ड व्यूज़ ने जोड़कर देखा गया है। ये इसमें कितनी सच्चाई है और साइंटिफिक तरीके से इसका रीज़न क्या है, यहाँ पर मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करूँगी और कुछ हमारे यानी सब्सक्राइबर हैं जो उनके भी एक्सपीरियंस को मैं यहाँ पर शेयर करूँगी। साथ ही हम दादी नानी के बेसिस पर भी बात करेंगे कि उनका क्या कहना रहता है। तो आपके चार से नौ महीने में हम यहाँ पर बात करेंगे, यानी फोर मंथ के बाद आपके पेट में कई परिवर्तन आते हैं। किसी का पेट तो गोल रहता है, किसी का अंडाकार रहता है। तो ऐसा माना जाता है कि अगर आपका पेट पूरा गोल है तो आप बेबी गर्ल को Concieve करने वाले हैं, वहीं अगर आपका पेट अंडाकार है तो आप baby boy को। तो फ्रेंड्स, ये जो मेरे केसेस में मुझे baby boy हुआ था सेकंड pregnancy में, तो मेरे साथ तो बिल्कुल सही सटीक साबित हुआ है जो दादी नानी के बेसिस पर भी, क्योंकि मेरा खुद का पेट भी अंडाकार था। अब इसका साइंटिफिक रीज़न ये है कि बेबी की पोजीशन पर डिपेंड करता है। अगर आपका बेबी बीच में है, यानी कि नाभि के बीचों बीच है, तो आपका पेट गोलाकार रहता है और आपको baby boy या बेबी गर्ल भी हो सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी महिलाओं का पूरा पेट गोल रहता है, अंडाकार होता है, उनको baby boy होते हैं। इसके साथ ही अगर आपका पेट अंडाकार है तो वो इसलिए ऐसा होता है क्योंकि जो आपका बेबी है वो पेल्विक हिस्से यानी कि नीचे की तरफ ज़्यादा उसका सर रहता है। इससे भी बेबी यानी कि जो आपका पेट है वो लंबा और अंडाकार और झुका हुआ यानी कि लंबाई में दिखेगा नीचे की तरफ। और इसके साथ ही जो दादी नानी बताती हैं और कई लोगों का कहना है, हमारे सब्सक्राइबर का भी कहना है, अगर आपको बाईं तरफ करवट ज़्यादा कंफर्टेबल तरीके से आती है फोर मंथ के बाद नाइन्थ मंथ तक आप रात में सोते समय ज़्यादा कंफर्टेबल तरीके से बाईं करवट सोते हैं, यानी कि तो इसमें भी ये देखा गया है कि आप baby boy को Concieve करने वाले हैं। तो ये दो लक्षण तो सटीक मेरे साथ बैठे हैं, क्योंकि मुझे पूरे नाइन्थ मंथ बाईं करवट बहुत अच्छे से नींद आती थी। मेरा फर्स्ट मंथ से ही नाइन्थ मंथ तक मैंने पूरी तरह बाईं करवट पर ही सोकर निकाला है। मैं दाईं करवट एक बार भी नहीं सोई, क्योंकि मैं जैसी दाईं करवट लेती थी मुझे नींद नहीं आती थी, अनकंफर्टेबल लगता था। और इसके साथ कुछ कुछ लोगों को, जैसे महिलाओं को बाईं करवट ही ज़्यादा कंफर्ट तरीके से नींद आती है, और इसके ही अकॉर्डिंग जैसे अगर आप दाईं करवट सोते हैं तो आपको बेबी गर्ल होने वाली है। तो ये फ्रेंड्स बच्चे की पोजीशन पर डिपेंड करता है। आप ये ना सोचिए कि अगर आप दाईं करवट सोते हैं तो आपको बेबी गर्ल ही होगी, हो सकता है आपको baby boy भी हो, क्योंकि ये बच्चे की पोजीशन पर डिपेंड करता है कि उसको आपको कंफर्ट किधर लगता है, दाएं तरफ लगता है या बाईं तरफ। तो इसका लड़का लड़की होने से कोई संबंध नहीं है, क्योंकि आपको baby boy होने पर दाईं करवट तरफ भी नींद आ सकती है, अगर आपको बेबी गर्ल है तो बाईं करवट भी आती है। लेकिन जहाँ तक हम हमारे केसेस की बात करें तो जो मेरे केसेस में मुझे बाईं करवट नींद आती थी, पेट भी अंडाकार था ये दोनों दादी नानी के हिसाब से मेरे सटीक बेटे हैं। अगर आपको भी बाईं करवट नींद आती है और आपका पेट अंडाकार है तो हो सकता है आपको बेबी गर्ल हो या बेबी, तो मेरे केसेस में तो बिल्कुल सही था, आप दोनों पोजीशन सो सकते हैं। बस आपको ध्यान ये रखना है कि आपको सीधे नहीं सोना है, क्योंकि इससे बेबी को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, उसको ब्लड सर्कुलेशन नहीं मिलेगा, उसको पोषक तत्व नहीं मिल पाएंगे और आपकी भी पीठ में दर्द हो सकता है, आपको सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, आपका डाइजेशन सिस्टम ख़राब हो सकता है। इसलिए आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है, आपका third third month, second month या फर्स्ट मंथ लग चुका है, तो आप दाईं या बाईं, लेफ्ट यानी कि राइट, दोनों करवट ही सोकर निकालिए। आप बिल्कुल सीधे ना लेटें, और अगर आप सीधे लेटते हैं, आपको अभी आदत नहीं है, कंफर्ट नहीं लगता है, तो आप पहले सीधे लेटने के बाद पहले करवट लीजिए, उसके बाद ही धीरे से और आराम से उठे। सो फ्रेंड, आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you watching for this video. Video को शेयर करें और लाइक करना ना भूलें।